तो देखा जवान, सलार और प्रोजेक्ट के का हाईप खतमी नहीं हुआ था कि साउथ इंडरस्ट्री वालों ने हमारे सामने कंगवा जैसी बन रही फिल्म को इंट्रोड्यूस करा दिया है तो यार 23 जुलाइक हो तो साउथ के सूपर डूपर स्टार सूरिया सर का जनम दीन और उसी दिन फिल्म मेकर्स ने कंगवा जैसे मूवी का ग्लिम्स लोगों के सामने रख दिया है और जिन लोगों को कंगवा का मिनिग नहीं पाता तो कंगवा का मिनिग होता है एक तो विक्रम मुवी के last sequel में सूरिय सर को रोलेक्स के किरदार में दिखा कर बवाल मच गया था लोग इतने excited हो गए थे कि रोलेक्स को उसकी upcoming मुवी में देखना चाहते थे और finally यार सूरिय सर हमें कंगा मुवी में देखने को मिलेंगे जिसमें नवी शताबदी के करीब की कहानी बताई जा सकती है और इस मूवी में हमें दिसा पार्टनी भी देखने को मिलेगी तो अगर बात करें ग्लिम्स की तो फर्श सीन में बहुत सारे लोग मर हुए दिखाई देते हैं और हमें एक ब्लेक कलर का पैंतर भी देखने को मिलता है फिर होती है कंगा की एंट्री जो की अपना हीरो है हातों में भाला लिये हुए और भाले में लगी हुई है आग अगर आपने ध्यान से देखा होगा तो इस भाले में कुछ लिखा हुआ है क्या लिखा है बट क्लियर तो नहीं अगर कुछ तो लिखा हुआ है और अगले सीन में हमें ये दिखाया जाते कि कंगा के गले में एक माला है जो की हाती और शेरों के दातों से बना हुआ है एक सीन में हमें एक गोड़ा और एक पक्छी दिखाई देता है अगर आप लोगोंने नोटिस किया होगा तो कंगा के राइट हैंड में यह कुछ बना हुआ है जो की हुबहु इस तरह दिखाई देता है और लास्ट सीन में तो यार लास्ट बट नॉट लिस्ट सूरिया सर का डायलोग यार क्या बात है तो यार यह मूवी अफकॉस 2024 में रिलीज होगी जो की 3D में होगी तरह वीडियो पसंदे वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरू करना मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में